हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल Smart Edutech में स्वागत है। तो जो भी साथी नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो आज हम देखेंगे राजस्थान की स्थापत्य कला। तो इसके अंदर R S M S S B और रीट और राजस्थान की विभिन्न परीक्षाएँ, पुलिस में आर के पुराने प्रश्न के बारे में। फ़र्स्ट प्रश्न है, नत नथमल और सलीम सिंह की हवेलियाँ स्थित है, तो ये जैसलमेर के अंदर है। सेकंड है, अंबर या आमेर पैलेस राजस्थान के किस जिले में, तो ये हो जाएगा जयपुर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा डूंगरपुर के एक तंबिया महल के को चारों ओर से घेरने वाले चार महलों में से एक नहीं है? तो तो हुकुम निवास नहीं होगा, बाकी विजय निवास, उदय निवास और खुमान निवास तीनों है। नेक्स्ट, राजस्थान में पर्यटकों का एक प्रमुख आकर्षक पोदार की हवेली है जो स्थित है, तो पोदार की हवेलियाँ नवलगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है, सहेलियों की बाड़ी राजस्थान के किस शहर में स्थित है? सहेलियों की बाड़ी राजस्थान के उदयपुर में स्थित है। गलत युग्म को चुनना है नेक्स्ट में। तो मित्रों, रानी जी की बावड़ी बूंदी में, हर्षनाथ की बावड़ी सीकर में, चांद बावड़ी आभानेरी दौसा में, मंदाकिनी बावड़ी अजमेर में नहीं। नेक्स्ट है, चोखेलाव महल राजस्थान के किस जिले में है? तो ये हो जाएगा जोधपुर दुर्ग में है। नेक्स्ट है, आभानेरी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से विकल्प सही है? तो ये यहाँ निर्मित हर्षद माता मंदिर प्रतिहारों के सामंत चौहानों ने बनवाया है। यहाँ की चांद बावड़ी विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ का पीपलाद माता का मंदिर प्रसिद्ध है। तो ए और बी दोनों सही हो जाएंगे। <clears throat> यहाँ निर्मित हर्षद माता मंदिर प्रतिहारों के सामंत चौहानों ने बनाया था और यहाँ की चांद बावड़ी विश्व प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, राजस्थान का कौन सा शहर बावड़ियों का शहर भी कहा जाता है? तो राजस्थान का बावड़ियों का शहर बूंदी को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पटवों की हवेली का निर्माण किसने करवाया? तो पटवों की हवेली का निर्माण गुमान चंद ने करवाया था। और डूंगरपुर के निकट नौलखा बावड़ी किसने बनवाई थी? तो डूंगरपुर के निकट नौलखा बावड़ी प्रेमल देवी ने बनाई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण कराया? चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण राव अनिरुद्ध सिंह, राजा अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था और अनिरुद्ध सिंह के पुत्र ने करवाया था। ये डाउटफुल क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण राजा अनिरुद्ध सिंह ने चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण दाई पुत्र देवाराय की याद में सोलह सौ चौरासी में करवाया था। नेक्स्ट है, चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? तो ये हो जाएगी चांद बावड़ी आभानेरी में है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राजप्रसाद चित्र पैलेस के नाम से विख्यात है? तो ये हो जाएगा उम्मेद भवन पैलेस। आगे नेक्स्ट है, डूंडलोड किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएगा हवेलियों एवं परंपरागत सुंदर इमारतों के लिए प्रसिद्ध है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस दुर्ग को राजस्थान का वेलोर कहते हैं? तो भैंसरोडगढ़ दुर्ग को राजस्थान का वेलोर कहते हैं। आगे बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण किसने करवाया था? तो राव अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था। नेक्स्ट है मिलान करने का, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से। तो गजनेर महल बीकानेर में है, किराड़ू का मंदिर है जो उदयपुर में और जग मंदिर है, नहीं गजनेर महल बीकानेर में, किराड़ू के मंदिर बाड़मेर में और जग मंदिर है जो उदयपुर के अंदर है। आगे नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बावड़ी का स्थान सुमेलित नहीं है? तो त्रिमुखी बावड़ी चूरू में, नौलखा बावड़ी जयपुर में और जा, जालीबाज बावड़ी सीकर में है, सीकर में नहीं है। मतलब निम्नलिखित में से कौन सी बावड़ी का स्थान सुमेलित है? तो चांद बावड़ी आभानेरी दौसा के अंदर है, बाकी ये तीनों गलत हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करें और कूट को सही उत्तर चुनें। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, तो जल महल जयपुर के अंदर है, एक थंबा महल जोधपुर में और जूनागढ़ किला बीकानेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौरासी खंभों की छतरी स्थित है, तो चौरासी खंभों की छतरी बूंदी में है। इनका निर्माण सोलह सौ तिरासी में तत्कालीन शासक राव राजा अनिरुद्ध सिंह ने करवाया था। यह छतरी दो मंजिला है तथा चौरासी खंभों पर टिकी हुई है। नेक्स्ट है, बूंदी में स्थित रानी जी की बावड़ी का निर्माण किसने करवाया? तो रानी जी की बाड़ी का निर्माण रानी नाथावती ने करवाया था। आगे नेक्स्ट है, सहेलियों की बाड़ी के निर्माणकर्ता कौन थे? तो सहेलियों की बाड़ी के निर्माणकर्ता संग्राम सिंह थे, जिन्होंने अठारहवीं सदी में उदयपुर में निर्माण करवाया था। आगे नेक्स्ट सुमेलित करने का है तो <clears throat> शहर और छतरियां, तो जयपुर के अंदर गेटोर की छतरियां हैं और जोधपुर के अंदर जसवंतड़ा है और कोटा के अंदर है, कोटा के अंदर हो जाएगा छत्र विलास और जैसलमेर में हो जाएगा बड़ा बाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम स्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शासक के संस्थापक कौन थे? तो शाहपुरा शाखा जो प्रधान पीठ मानी जाती है राम राम स्नेही संप्रदाय की, तो उसके संस्थापक रामचरण जी थे तथा अन्य पीठ रैण के अंदर दरियाव जी, सिंहतल में हरिरामदास जी और खेड़ापा में रामदास जी हैं। नेक्स्ट है, मूसी रानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो मूसी रानी की छतरी अलवर में है, जो अस्सी खंभों की छतरी मानी जाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? महल और स्थान, तो बादल विलास महल जैसलमेर में है, लालगढ़ महल बीकानेर में और जूना महल डूंगरपुर में है, फूलसागर महल वाला उदयपुर में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षद माता मंदिर और चांद बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो हर्षद माता मंदिर और चांद बावड़ी दोनों दौसा में है। तो चांद बावड़ी बांदी कोई दौसा कस्बे से पाँच किमी दूर आभानेरी में स्थित है। इस प्राचीन और विशाल बावड़ी का निर्माण चंद्र नामक निकुंभ राजा ने आठवीं सदी में करवाया था। चांद बावड़ी का शिल्प देखते ही बनता है। इसमें उतरने के लिए तीन ओर से कलात्मक सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आभानेरी बावड़ी की अवस्थिति निम्नलिखित में से किस जिले में है? तो ये दौसा में हो जाएगी। आगे राजस्थान का प्रथम विजय स्तंभ कहाँ है? तो ये बयाना दुर्ग के अंदर है, भरतपुर में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राजप्रसाद चित्र पैलेस के नाम से जाना जाता है? तो उमेद भवन पैलेस। उमेद भवन पैलेस की नींव महाराजा उमेद सिंह ने 18 नवंबर 1928 को रखी थी और यह 1940 में बनकर तैयार हुआ। चित्र पत्थर से निर्मित होने के कारण इसे चित्र पैलेस भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महल रणथंभौर में स्थित है? तो जोगी महल रणथंभौर में है। आगे नेक्स्ट, अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध जाला हवेली अवस्थित है। तो जाला की हवेली कोटा में है।
आगे नौ मंजिला बावड़ी कहाँ है और इसका निर्माता कौन था? तो नौ मंजिला बावड़ी नीमराणा अलवर में और निर्माण टोडरमल ने करवाया था। आगे राजस्थान में स्कल्पचर पार्क निम्नलिखित में से किस पैलेस में है? तो ये हो जाएगा माधवेंद्र पैलेस में। और चोखेलाव महल राजस्थान के किस जिले में? तो ये जोधपुर में है। Thank you guys for watching this. जो भी साथी नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।